They call me Mimir, smartest man alive. First, you need to cut off my head.
दोस्तों आप वीडियो गेम तो बहुत खेले होंगे, लेकिन उनमें से कौन सा character सबसे ज्यादा powerful है? स्वागत है आपका दोस्तों screen point में, और आज हम बात करने वाले हैं top 10 most powerful video game characters के बारे में।
Cash up front. This I like.
दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बस इतना बताना चाहते हैं, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो दोस्तों Subscribe करें ताकि इससे रिलेटेड कोई वीडियो आप मिस ना कर सके। दोस्तों आप सभी वीडियो गेम तो जरूर खेले होंगे, लेकिन क्या आप कभी नोटिस किए हैं कि कौन सा character गेम में सबसे ज़्यादा powerful हो सकता है? अगर आप कभी नोटिस नहीं किए हैं तो दोस्तों कोई बात नहीं, हम है ना, हम आपको इस वीडियो में आज वो बताने वाले हैं। इस लिस्ट के लिए हम गेम के strongest हीरो और विलन्स को लेने वाले हैं। हम सिर्फ एक ही फ्रेंचाइजी से एक ही character को लिए हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर 10 dracula कास्टलवेनिया सीरीज से। दोस्तों dracula कास्टलवेनिया सीरीज का मेन एंटागोनिस्ट यानी विलन है और बहुत सारे गेम का फाइनल बॉस भी रह चुका है। dracula एक फुल पैकेज विलन है जिसको कि डिफीट करना थोड़ा मुश्किल साबित हो सकता है, क्योंकि दोस्तों इसके पास बहुत ही अच्छा अच्छा एबिलिटी है जो कि ज़्यादा करके डेमोनिक फोर्स के ऊपर बेस्ड होता है और इसका पावर भी बहुत ही ज़्यादा है। dracula बैटल में बहुत तरीके के आग को भी छोड़ सकता है, जैसे कि सिंपल बॉल ऑफ फ्लेम या तो बर्निंग मेटियोर्स। लास्ट दोस्तों हम आपको ये बता देना चाहते हैं कि ये रात का सभी क्रिएचर्स के ऊपर कंट्रोल भी कर सकता है। अभी दोस्तों नंबर 9 पे आता है sephiroth final fantasy 7 series से।
Sephiroth, what do you want?
The last thoughts of.
दोस्तों sephiroth final fantasy 7 का एक मेन एंटीगोनिस्ट यानी विलन है। अगर हम इसका फुल एबिलिटी के बारे में देखें तो वो अच्छे तरीके से कंफर्म नहीं किया गया है, लेकिन यह कहा जाता है कि sephiroth 1987 के टाइम में एक नया लेवल का विलन था और पहले से और भी ज़्यादा ताकतवर विलन बन गया था। ज़्यादा करके दोस्तों फाइट में sephiroth अपना फुल पावर को यूज नहीं करता है। sephiroth का इतना कैपेसिटी है कि वो हैंड टू हैंड आसानी से फाइट कर सकता है। ओवरऑल दोस्तों देखा जाए तो ये character एक बहुत ही ग्रेटेस्ट फाइटर है। अभी दोस्तों नंबर 8 पे आता है oni super street fighter 4 series से। दोस्तों oni को कुरोशिकी oni के नाम से जाना जाता है। ये street fighter series video game का एक character है। इसका सबसे पहला appearance super street fighter 4 arcade edition में हुआ था, जिसमें दोस्तों इसको एक हिडन बॉस के हिसाब से लाया गया था। oni सासुनो हाड़ो की वजह से powerful एनर्जी अटैक कर सकता है। यहाँ पर सुशिनो हाड़ो एक तरह का फोर्स है जो कि डार्क एनर्जी के ऊपर बेस्ड होता है। इसका एक पंच बहुत ही हैवी होता है और कभी कभी oni पंच की जगह स्पीयर हैंड भी यूज कर देता है। ओवरऑल देखा जाए तो इसका टेक्निक बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। अभी दोस्तों नंबर 7 पे आता है apprentice star war the force of unleashed series से।
दोस्तों apprentice को star killer और galen marek के नाम से भी जाना जाता है। Star killer Star Wars the Force Unleashed video game का मेन प्रोटैगनिस्ट यानी हीरो है। star killer का एक बहुत अच्छा बात यह है कि वो पहले ओपोनेंट का स्टाइल और टेक्निक को नोटिस करता है और ओपोनेंट के वीकनेस को खुद के फायदे के लिए यूज करता है। गैलन अपने ट्रेनिंग के दौरान माइंड ट्रिक भी सीखा था, जिसकी वजह से इसका इतना एबिलिटी है कि वो दूसरों के माइंड को भी कंट्रोल कर सकता है और खास करके कमजोर इच्छा शक्ति वाले लोगों के माइंड को और भी आसानी से कंट्रोल कर सकता है। तो दोस्तों आप सोच सकते हैं कि ये character कितना powerful है। अभी दोस्तों नंबर 6 पे आता है एलेक्स प्रोटोटाइप्स सीरीज से।
Virus. And you send your pets to kill me?
दोस्तों एलेक्स को प्रोटोटाइप के नाम से भी जाना जाता है या तो कोड नेम ज़्यूस के नाम से भी जाना जाता है। एलेक्स गैंटेक रिसर्च प्रोजेक्ट का फॉर्मर यानी पिछला हेड था। इसका इतना एबिलिटी है कि ये कोई भी दूसरे लिविंग क्रिएचर से ऑर्गन मैटर को एब्जॉर्ब कर सकता है और वही ऑर्गन मैटर को बायोमास में भी चेंज कर सकता है और इसी के वजह से एलेक्स अपना हेल्थ को रीजनरेट कर सकता है। ओवरऑल देखा जाए तो इसमें super ह्यूमन का स्ट्रेंथ, धैर्य है और लास्टली एक रिपीट हीलिंग फैक्टर भी है, जिसकी वजह से ये character को इस नंबर पे आना ही था। अभी इस नंबर 5 पे आता है bayonetta, bayonetta सीरीज से।
You
दोस्तों bayonetta का रियल नेम सीरीजा है। bayonetta bayonetta सीरीज का मेन character है। bayonetta का बहुत ही अच्छा बुलेट आर्ट है। यहाँ पर दोस्तों बुलेट आर्ट नॉर्मली एक फाइटिंग स्किल होता है। जब भी ये नया वेपन पकड़ती है तब वो वेपन में एक्सपर्ट हो जाती है, यानी हम ये भी कह सकते हैं कि ये नए वेपन में लगभग एक्सपर्ट हो जाती है। bayonetta के पास super ह्यूमन लेवल का स्पीड और super ह्यूमन स्ट्रेंथ भी है। लास्टली इसका इतना एबिलिटी है कि ये कोई भी अटैक से बच सकती है, चाहे वो कोई भी डायरेक्शन से अटैक किया हो। अभी दोस्तों नंबर 4 पे आता है mewtwo pokemon सीरीज से। दोस्तों pokemon तो बहुत है, लेकिन मैक्सिमम ट्रेनर ज़्यादा करके mewtwo को ही कैप्चर करना चाहते हैं। mewtwo गेम में बहुत सारे मूव को सीख सकता है और इसको म्यू pokemon से क्लोन किया गया है। अभी के टाइम में mewtwo को most powerful pokemon माना जाता है और pokemon फ्रेंचाइजी की तरफ से देखा जाए तो mewtwo उनके लिए एक पावर हाउस की तरह ही है। जैसे कि दोस्तों आप सब जानते होंगे pokemon डायमंड एंड पर्ल्स के गेम में most powerful pokemon का खिताब अर्सियस ले लिया था, लेकिन जब mewtwo का मेगा एवोल्यूशन फॉर्म आया तब mewtwo फिर से most powerful pokemon का खिताब ले लिया था। लास्टली हम आपको बता देना चाहते हैं कि अगर आप pokemon फैंस हैं तो आपको पता ही होगा mewtwo कितना powerful है। अभी उस नंबर 3 पे आता है dante devil may cry series से।
Hurry up, Dante. Whoa, you are the infamous Dante.
दोस्तों dante devil may cry franchise का प्रोटैगनिस्ट यानी हीरो है और वीडियो गेम की दुनिया का जाना सुना नाम भी है। dante डेमन स्पार्टा का सेकंड बेटा है और उसके पिता एक लेजेंडरी डीमन स्वॉर्डमैन थे जो कि 2000 साल पहले प्रिंस ऑफ डार्कनेस मुंडोस को हराए थे।
dante को बिल्कुल भी कोई चीज़ का डर नहीं होता है, चाहे वो कुछ भी हो। इसका बहुत ही अच्छा स्वॉर्ड स्किल भी है और गन चलाने में भी बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है। dante का कई डेविल फॉर्म होता है और वही डेविल फॉर्म को ट्रू डेविल फॉर्म माना जाता है। इस डेविल फॉर्म की वजह से dante का स्ट्रेंथ, स्पीड और हीलिंग फैक्टर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और साथ में कुछ नए एबिलिटीज भी आ जाता है, जैसे कि उड़ना। अभी दोस्तों 2 पे आता है Kratos, God of War series से। दोस्तों Kratos God of War series का मेन प्रोटैगनिस्ट यानी हीरो है। kratos के सामने चाहे कोई भी हो, आदमी, भगवान, टाइटन या तो ग्रीक मैथोलॉजी के बीस्ट हो, kratos सबको एक ही तरह से देखता है और एक ही तरह से डिफीट करता है। जब kratos के ऊपर ट्रिक किया गया था और उसकी फैमिली को मार दिया गया था, तब वो बदला लेने पे उतर आता है और सभी गॉड्स को एक एक करके बुरी तरीके से मारा भी था। इससे हमें ये पता चल रहा है इसका ऐसा super ह्यूमन फिजिकल पावर और एबिलिटीज है कि ये मॉन्स्टर, मैजिकल बीइंग, टाइटन और यहाँ तक कि गॉड्स को भी आसानी से हरा सकता है। तो दोस्तों आप सोच सकते हैं कि ये कितना powerful है और अगर आप गॉड ऑफ वॉर के फैन हो तो आप यकीनन जानते होंगे कि ये character कितना powerful है। फाइनली दोस्तों अभी नंबर 1 पे आता है असुरा, asuras wrath सीरीज से। दोस्तों असुरा asuras wrath गेम का मेन प्रोटैगनिस्ट यानी हीरो है। असुरा एक most powerful बीइंग है पूरे यूनिवर्स में। यहाँ तक कि असुरा को वीडियो गेम कम्युनिटी में एक most powerful character के हिसाब से माना जाता है। एक्चुअल में असुरा धोखा खाया रहता है और उसकी बेटी को किडनैप कर लिया गया था गॉड्स के द्वारा। तभी असुरा सबके ऊपर एक वर्ड डिक्लेयर करता है और जीत की ओर निकल पड़ता है। असुरा किसी को भी नहीं छोड़ता है, सबको जान से मारने पे उतर आता है। सभी इविल, मॉन्स्टर, गॉड, डेमीगॉड और हाँ यहाँ तक कि सुप्रीम गॉड यानी भगवान के भगवान चक्रवर्ती जो कि पूरे यूनिवर्स को क्रिएट किए हैं, वो सब असुरा के गुस्से के चपेट में आ जाते हैं, जिन लोगों ने उसके बेटी को उससे छीना था। तो दोस्तों आप सोच सकते हैं कि असुरा किस लेवल का powerful है। एक तरह से देखा जाए तो इसके पावर का किसी के साथ कंपेयर किया नहीं जा सकता। तो दोस्तों यही था top 10 most powerful video game characters के बारे में। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा और कौन सा character आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगा कमेंट बॉक्स पे जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज ये वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा और हम अब तक ऐसे ही ऑसम कंटेंट पहुंचाते रहेंगे। तो दोस्तों हम उससे वापस मिलते हैं किसी दूसरे नए वीडियोस में।